लगभग पाँच हज़ार का मटेरियल और पाँच सौ रुपया आपका ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट, पचपन सौ रुपया आपका टोटल खर्चा होगा। और यही प्रोडक्ट जब आप मार्केट में बेचोगे ग्यारह हज़ार रुपये में बिकेगा भैया। कितना? ग्यारह हज़ार रुपये में। इस बात को कहीं से कोई नहीं काट सकता। ग्यारह हज़ार रुपये में बिकेंगे और आपका नेट प्रॉफिट पाँच हज़ार पाँच सौ रुपया होगा। हर वीडियो में आप लोग मुझे देखते हो कि मैं अगरबत्ती बिज़नेस के बारे में बताता हूँ कि कैसे आप अगरबत्ती बिज़नेस कर सकते हो, क्या इसके अंदर आप प्रॉफिट कमा सकते हो, क्या इस बिज़नेस को करने का तरीका होता है। परंतु बदलते हुए समय के साथ हमें भी बदलना होता है और नए ज़माने का जो बिज़नेस होता है, जो कि आने वाले टाइम में ज़्यादा चल सकता है, उसको यदि हम लोग करते हैं तो ज़्यादा बेटर होता है। तो आज के इस वीडियो में ऐसे ही एक नए businessidea के बारे में हम लोग जानेंगे कि कैसे आप इस प्रोडक्ट को बना के पैक करके अपना एक बिजनेस कर सकते हो। मेरे सामने यहाँ पे, मेरे आसपास में यहाँ पे धूप रखे हुए हैं, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कुछ इस तरह के बॉक्सेज के अंदर ये धूप होती है। तो कैसे इस धूप बत्ती का बिजनेस आप कर सकते हैं कम से कम इन्वेस्टमेंट के साथ, कम से कम लागत के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट आप कैसे कमा सकते हैं। तो वीडियो के अंदर पूरा एंड तक बने रहिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं, मेरा नाम है हरिमोहन और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल AGARBATTI UDYOG में। इस चैनल के ऊपर हम लोग अगरबत्ती बिजनेस से संबंधित बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारी लेके आते रहते हैं, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होता है। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि चैनल को यदि आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो एक महत्वपूर्ण जानकारी हो सकता है आपसे मिस हो जाए, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और चलिए इस जर्नी को स्टार्ट करते हैं कि कैसे आप इस तरह की धूप बत्ती बनाना, पैक करना अपने घर पे शुरू कर सकते हैं कम से कम बजट के अंदर। जी हाँ, एकदम कम से कम बजट के अंदर बताऊंगा कि गरीब से गरीब आदमी भी इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकता है और अपना एक बिजनेस खड़ा कर सकता है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि हमारे हाथ में यहाँ पे ये अलग-अलग टाइप की डिब्बियाँ हैं। इस डिब्बियों के अंदर क्या है, धूप बत्ती, धूप जो गीली धूप होती है इसको पैक करी जाती है, ठीक है। इस तरह से हमें बना बनाया धूप मिल जाएगा, जैसा कि आप लोग मेरे हाथ में देख रहे हो। आ, ये देखो आप, बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी की, प्रीमियम क्वालिटी की जो है धूप वगैरह इस तरह का हमारे को बना बनाया मिल जाएगा। ये आप लोग देख सकते हो। ये इसमें अलग-अलग साइजेज आती है, ठीक है। आपको जिस साइज की रिक्वायरमेंट होगी ना कि आपको पंद्रह ग्राम का चाहिए, बीस ग्राम का चाहिए, पच्चीस ग्राम का चाहिए, इस तरह से अलग-अलग साइजेज की पैकेजिंग, इसकी कटिंग करके हम लोग देते हैं। आप हमारे यहाँ से कटिंग किया हुआ ले सकते हैं। तो ये धूप हो गई और ये हो गई हमारी बॉक्स। बस यही दो रॉ मटेरियल है हमारा, एक ये धूप और ये एक बॉक्स। धूप खरीदना है और इस बॉक्स के अंदर पैक कर देना है। कैसे पैक करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, तभी आप हमसे कांटेक्ट करिएगा ये परचेज करने के लिए। ऐसा ना हो कि वीडियो को आधा देख ले और आप कांटेक्ट कर रहे हैं तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो वीडियो को पूरा देख लेंगे तो आपको कुछ भी पूछने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, किस चीज़ की, किस चीज़ का प्राइस क्या पड़ेगा, हमको कितना प्रॉफिट होगा, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के अंदर बताई जाएगी।
तो इस तरह से बॉक्सेज की बंडल आती है। हमारे को क्या करना है, इसमें से एक बॉक्स निकालना है। ये निकाल लिया हमने। इस तरह से बॉक्स को फोल्ड करना है, ये फोल्ड कर लिया। अभी अब जिस भी साइज की आप ये धूप इसके अंदर डालना चाहते हो इसमें अंदर डाल देना है, बस इसको लगा देना है। ये हमारी प्रोडक्ट रेडी हो गई। अब इस तरह की टोटल 12 बॉक्सेज तैयार करने के बाद क्या करना है कि इस तरह का जो बॉक्स होता है, बड़ा बॉक्स, ये आउटर बॉक्स हुआ एक दर्जन का, इसके अंदर हम लोग डालेंगे। इस टाइप के बॉक्सेज के अंदर हम लोग डाल देंगे, जिस भी फ्लेवर का हम लोग पैक करेंगे उसके अंदर डाल देंगे। तो इतना तो आप लोग समझ गए हैं कि भाई ये प्रोडक्ट तैयार कैसे होगा। आपको बना बनाया इस टाइप का धूप मिल जाएगा और इस टाइप के बॉक्सेज मिल जाएंगे। इसके अंदर इस धूप को डालना है, फिर इस बड़े बॉक्स में डालना है, प्रोडक्ट अपना रेडी हो गया। इसके ऊपर हाँ टेप वगैरह भी लगाना होता है, सेलो टेप ये जो खुला हुआ है इसको बंद करने के लिए इसके ऊपर टेप लगाना होता है और फिर से इस बॉक्स में डालना होता है। तो यही बेसिक सा प्रोसेस होता है, ठीक है। अभी अगर आपको ये बिज़नेस स्टार्ट करना है तो कैसे आप स्टार्ट कर सकते हैं, कितनी पूंजी की आवश्यकता होगी, कितना इसके अंदर प्रॉफिट होगा, और वो हम लोग समझते हैं, ठीक है। तो जैसे समझिए कि ये जो धूप आप देख रहे हैं ना, इसमें अलग अलग साइजेज आती है। जैसे ये आप जो मेरे हाथ में देख रहे हो ये 15 ग्राम की साइज है। ये जो है एक, इसका ये इस एक का वजन इसमें 10 स्टिक्स है, आप देख सकते हो यहाँ पे कट लगा हुआ होगा, 1 2 3 4 5, टोटल 5 इस साइड और 5 इस साइड, 10 स्टिक्स है। और इसकी जो वजन है लगभग 15 ग्राम है, ठीक है। तो 15 ग्राम की साइज में ये धूप कटी हुई है। तो यदि आप अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग इसकी कटिंग करवा सकते हो। जैसे बहुत लोग 20 ग्राम की कटिंग करवाते हैं, बहुत लोग 25 ग्राम की कटिंग करवाते हैं। कि आप इसका ये मतलब हुआ कि अगर आप 25 ग्राम की कटिंग करवाएंगे तो आपके एक इसमें 25 ग्राम वजन होगा, जबकि जो मेरे हाथ में अभी है इसका वजन 15 ग्राम है। तो ये टोटली आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप किस साइज में कटिंग करवाते हो। यदि आप 15 ग्राम के अंदर कटिंग करवाते हो तो ये एक केजी में कितनी पीस आएगी, लगभग 66 पीस आएगी। कितना, 66 पीसेज। और ये जो धूप है इसका रेट अलग-अलग होता है। मीडियम क्वालिटी में ठीक ठाक, जिससे कि स्मेल भी आए, आपको ज़्यादा महंगा भी ना पड़े। ये अपना जो प्रोडक्ट है सौ रुपये प्रति किलो का है। ये धूप जो है साठ रुपये, सत्तर रुपये, अस्सी रुपये किलो की भी आती है, परंतु उसकी क्वालिटी बहुत ही निम्न स्तरीय होती है, जिसमें कि खुशबू कुछ भी नहीं आएगी, ठीक है। परंतु ये जो अपना है ये सौ रुपये किलो का है, इसमें खुशबू भी ठीक ठाक आएगी। बाकी आप इसके ऊपर के रेंज का भी प्रोडक्ट ले सकते हैं, एक सौ बीस रुपये, एक सौ पचास रुपये, दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये किलो तक की धूप होती है।
परंतु हम लोग उतना आगे नहीं जाते हैं, अभी बस ये सौ रुपये के हिसाब से समझते हैं। जैसे ये सौ रुपये किलो की धूप है तो आप क्या कर सकते हो कि ये एक के जी में कितना छियासठ पीस चढ़ेगा। आप अगर परचेज करना चाहो तो हमारे यहाँ से मिनिमम पच्चीस के जी परचेज कर सकते हो। कितना? मिनिमम पच्चीस के जी। जी हाँ, मात्र पच्चीस के जी एक आइटम। जैसे ये कोई भी एक फ्लेवर में आप गुलाब लो, मोगरा लो, चंदन लो, भारतवासी लो, कोई भी फ्लेवर लो, मिनिमम पच्चीस के जी जो है एक फ्लेवर और एक साइज में। जैसे आप बोलो कि मुझे पंद्रह ग्राम की गुलाब चाहिए तो आपको 25 केजी 15 ग्राम की गुलाब कम से कम लेनी होगी। ऐसा नहीं हो सकता है कि इसी में 25 केजी में ही गुलाब और चंदन भी हो जाए, नहीं, एक आइटम ही होगा 25 केजी के अंदर। तो यदि आप ये 25 केजी का लेते हैं, 25 केजी इस साइज की कटिंग करवाते हैं तो एक केजी में कितना आएगा, छियासठ पीस। तो टोटल 25 केजी में जो है आपका तैयार हो जाएगा, 25 इंटू छियासठ कर लेते हैं हम लोग, 1650। इस टाइप की 1650 डिब्बियाँ तैयार होगी। कितना? 1650, 1650 डिब्बियाँ तैयार होगी। 25 केजी अगर आप ये खरीदोगे तो इसमें इस टाइप की 1650 डब्बियाँ तैयार होगी। 1650 डब्बियाँ तैयार होगी तो इसके लिए हमारे को क्या करना होगा, इस तरह की 1650 पीस डिब्बी भी तो खरीदनी पड़ेगी। तो इस तरह की अगर डिब्बी हम लोग खरीदते हैं तो ये जो डिब्बी देख रहे हो एकदम प्रीमियम क्वालिटी की डिब्बी है, एकदम टॉप क्वालिटी की डिब्बियां हैं। यूजुअली आपको रेडीमेड बॉक्सेज जो भी लोग बेचते हैं इस क्वालिटी की, इस तरह की हाई क्वालिटी की बॉक्सेज आपको किसी के भी पास देखने को नहीं मिलेगा। ये आप जो देख रहे हैं ये रेडीमेड बॉक्स है, परंतु परंतु जो क्वालिटी है एकदम ब्रांड वाली है, ठीक है। तो इसका जो प्राइस आएगा एक रुपया पचास पैसा, एक रुपया पचास पैसा प्रति पीस इसका प्राइस आएगा। जी हाँ, एक रुपया पचास पैसा इसका प्राइस है। जब बारह पीस इसके साथ ये इस टाइप का जो बॉक्स होता है ना बड़ा वाला, ये आपको साथ में मिलेगा, उसका प्राइस इसके अंदर इंक्लूडेड है। यानी कि समझो टोटल जो एक सेट हुआ जिसमें ये एक बॉक्स और इस टाइप के बारह बॉक्स, इसका जो प्राइस हो जाएगा बारह इंटू वन पॉइंट बारह गुने एक रुपया पचास पैसा कितना हो जाएगा, अट्ठारह रुपया। यानी अट्ठारह रुपया में आपका ये एक बॉक्स और बारह पीस ये वाला बॉक्स साथ में मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा पच्चीस के जी में इस तरह का कितना सोलह सौ पचास तैयार हो रहा था, तो 1650 बॉक्स लेने होंगे हमें। तो 1650 बॉक्स का प्राइस क्या हो जाएगा, एक रुपया पचास पैसा प्रति पीस के हिसाब से अगर हम लोग लेते हैं तो 1650, तो 1650 बॉक्स का जो प्राइस हो जाएगा ना दो हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपया हो जाएगा। कितना? दो हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपया। दो हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये में अपना ये 1650 पीस बॉक्स आएगा। और जो हम लोग ये धूप ले रहे हैं 25 केजी, इसका प्राइस क्या हो जाएगा, सौ रुपया प्रति किलो का हमारा ये धूप है, तो इसका प्राइस हो जाएगा दो हज़ार पाँच सौ रुपया। यानी कि पच्चीस सौ रुपया हमारे ये धूप का प्राइस हो जाएगा, दो हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपया इस बॉक्स का प्राइस हो जाएगा।
अभी अब इसके ऊपर जो है पच्चीस रुपये हमारा पैकिंग का चार्ज आएगा, तो टोटल जो अमाउंट हो जाएगा पाँच हज़ार, यानी कि आप मिनिमम हमारे यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये का ऑर्डर कर सकते हैं, जिसमें आप कोई भी एक फ्लेवर अपने हिसाब से, आ, जैसे आपको मोगरा ठीक लगता हो मोगरा ले सकते हो, गुलाब ठीक लगता हो गुलाब ले सकते हो, चंदन ठीक लगता हो आप चंदन ले सकते हो, या और भी फ्लेवर्स के ऑप्शन अवेलेबल है। भारतवासी है, डेनिम है, डिवाइन है, रुद्राक्ष है, गूगल है, लोबान है, बहुत सारा फ्लेवर अवेलेबल होता है। तो आप अपने हिसाब से फ्लेवर चूज कर सकते हो। तो मुझे लगता है यहाँ तक आप लोग समझ गए हैं कि भाई साइज़ का क्या मैटर है। तो आप क्या कर सकते हैं कि आप जिस भी साइज़ में कटिंग करवाओगे, जैसे मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताया कि 15 ग्राम की साइज़ में हम लोग कटिंग करेंगे तो दो हज़ार चार सौ, सॉरी, सोलह सौ पचास बॉक्स हमारा तैयार होगा। बॉक्स का प्राइस हो जाएगा दो हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये और धूप हमारा पच्चीस के जी हो जाएगा पच्चीस सौ रुपये का। तो टोटल जो हमारा पैकेज है पाँच हज़ार रुपये का टोटल हमारा आइटम होगा। ये सोलह सौ पचास पीस इस टाइप की बॉक्सेज और पच्चीस के जी इस टाइप की धूप। इसमें हमारा टोटल कितना तैयार होगा, 1650 इस टाइप का बॉक्स। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, दर्जन में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो लगभग एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच दर्जन होता है। तो हम लोग एक सौ सैंतीस दर्जन मान के चलते हैं कि पाँच हज़ार रुपये का हमने खरीदा, पाँच हज़ार रुपये का हमने ये धूप और इस टाइप की बॉक्सेज खरीदी, तो इसमें हमारा टोटल कितना माल तैयार हो रहा है इस टाइप का, जो इस, इसके अंदर बारह इस टाइप की बॉक्सेज आएंगी, तो इस टाइप का ना एक सौ सैंतीस डब्बा तैयार होगा। फिर भी ये छः पीस हमारे पास एक्स्ट्रा बच जाएगा, तो इसको हम लोग घर में यूज कर लेंगे। एक सौ सैंतीस के हिसाब से समझते हैं कि पाँच हज़ार रुपये का हम प्रोडक्ट परचेज करेंगे जिसमें इस टाइप का एक सौ सैंतीस डब्बा हमारा तैयार होगा। एक सौ सैंतीस डब्बा तैयार होगा, तो एक डब्बा तैयार करने का कॉस्ट हमारा टोटल कितना जाता है वो हम लोग समझ लेते हैं। जी हाँ, तो ये एक डब्बा जो है हमारा लगभग छत्तीस रुपये के अंदर तैयार होता है। छत्तीस रुपया जो हमारा इसका कॉस्ट आ रहा है, इसमें ना ट्रांसपोर्टेशन अभी जुड़ा हुआ नहीं है। तो यदि आप मेरे आसपास के हो कहीं पे तो आपको कुछ एक्स्ट्रा ट्रांसपोर्टेशन नहीं लगेगा, तो आपका कॉस्ट ये छत्तीस रुपया हो गए। परंतु अगर आप कहीं दूर से हो, बिहार के बाहर किसी भी स्टेट से हो, तो मैक्सिमम पाँच सौ रुपया ट्रांसपोर्ट का कॉस्ट आने वाला है। ठीक है, तो बिना ट्रांसपोर्टेशन का जो हमने इसका कॉस्ट निकाला कितना आया, छत्तीस रुपया। अगर ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट हम लोग निकालेंगे maximum all over India maximum पाँच सौ रुपया ट्रांसपोर्ट का कॉस्ट आएगा, इससे ज़्यादा कहीं भी कहीं के लिए भी इससे ज़्यादा कॉस्ट नहीं आएगा। तो हम लोग पाँच सौ को क्या कर सकते हैं, करते हैं, इसका एक सौ सैंतीस डब्बा, एक सौ छत्तीस डब्बा हमारा तैयार हो रहा था ना, इसको डिवाइड कर देते हैं पाँच सौ डिवाइड एक सौ छत्तीस। तो, तो इसका टोटल जो कॉस्ट हमारा सिर्फ ये मटेरियल मटेरियल का आ रहा था छत्तीस रुपया, और इसके ऊपर ट्रांसपोर्टेशन जो हमारा आ रहा है साढ़े तीन रुपये के आसपास। पाँच सौ को हमने एक सौ छत्तीस सैंतीस से डिवाइड किया है, तो ये साढ़े तीन रुपया हमारा एक डब्बे के ऊपर कॉस्ट आ गया। तो लगभग जो है हमारा कॉस्ट कितना हो जा रहा है, साढ़े तीन रुपया ट्रांसपोर्टेशन लेकर के छत्तीस और साढ़े तीन, साढ़े उनचालीस रुपया, आप मोटा मोटी चालीस रुपया मान लो। चालीस रुपया में आपका ये एक डब्बा तैयार हो रहा है। अब ये अमाउंट ज़्यादा भी हो सकता है, जैसे यहाँ पे हमने पंद्रह ग्राम का लिया है साइज, अगर आप बीस ग्राम का लोगे तो जाहिर सी बात है कि इसकी कॉस्ट बढ़ जाएगी। तो उस हिसाब से आपको जिस साइज में करना हो आप उस हिसाब से साइज कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। तो चालीस रुपया इसका कॉस्ट आ रहा है हमारा एक डब्बा आपके घर पे पहुँच के। तो यदि आप ये पाँच हज़ार का सामान प्रोडक्ट कर, परचेज करते हो तो अब हम लोग समझते हैं कि इस पर आपकी कितनी प्रॉफिट हो सकती है। ये जो एक बॉक्स देख रहे हैं ना, ये एक बॉक्स अस्सी रुपये में बिकती है। सही सुन रहे हैं, चालीस रुपये में आपके घर पे ये पहुंचेगी और ये मार्केट में बिकेगी अस्सी रुपये में। अब ये भी कोई ज़रूरी नहीं कि आपको एकदम अस्सी में ही बेच देना है, आपका अपना एक मार्केटिंग स्ट्रैटेजी होना चाहिए कि जो व्यक्ति ज़्यादा लेता है उसको थोड़ा कम मार्जिन पे भी आप दे सकते हो। तो ये आपका अपना सूझबूझ होना चाहिए कि आपको कितने में बेचना है। बाकी ये अस्सी पचासी रुपये तक में आराम से बिकता है। रिटेलर शॉप पे जो भी छोटे-छोटे दुकान होते हैं जो कि एक, एक दो इस टाइप के डब्बे लेंगे, उनको आप अस्सी पचासी में आराम से दे सकते हो। कोई होलसेलर हो जो आपसे एक साथ ये पचास साठ डब्बियाँ ले तो उसको आप दस पंद्रह रुपये का एक्स्ट्रा इसके ऊपर डिस्काउंट दे रहे हो। क्योंकि भैया समझो चालीस रुपये आपको कॉस्ट आ रहा है, अगर आप होलसेलर कोई एक बंदा ही आपसे सौ डब्बा ले रहा है तो आप बीस रुपये पंद्रह रुपये प्रॉफिट रख के भी उसको देते हो ना, तो बहुत होता है ये। बाकी रिटेल में बेचना है आपको तो ये अस्सी पचासी रुपये में रिटेलर शॉप पे आपको जाके दे सकते हो। तो यदि आप ये अस्सी रुपये में बेचते हो तो आपका कॉस्ट कितना आ रहा है इसके ऊपर, चालीस रुपया। बिकेगा कितने में, अस्सी रुपये में। टोटल एक सौ सैंतीस डब्बा तैयार हो रहा था। एक बॉक्स के ऊपर हमारा चालीस रुपये का प्रॉफिट होता है। तो इसको अगर हम लोग ले ले चालीस, एक सौ सैंतीस, मतलब लगभग पाँच हज़ार का मटेरियल और पाँच सौ रुपया आपका ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट, पचपन सौ रुपया आपका टोटल खर्चा होगा। और यही प्रोडक्ट जब आप मार्केट में बेचोगे ग्यारह हज़ार रुपये में बिकेगा भैया। कितना? ग्यारह हज़ार रुपये में। इस बात को कहीं से कोई नहीं काट सकता। ग्यारह हज़ार रुपये में बिकेंगे और आपका नेट प्रॉफिट पाँच हज़ार पाँच सौ रुपया होगा। टोटल आपका इन्वेस्टमेंट कितना होगा, पाँच हज़ार पाँच सौ। यही इसी चीज़ के ऊपर आपका जो प्रॉफिट है वो भी होगा पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये। तो यदि आपको हमारा ये वीडियो समझ में आया हो, अच्छा लगा हो, आप यदि ये ये बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्प्ले के ऊपर हमारा कॉन्टैक्ट डिटेल दिया हुआ है। आपको क्या करना है, कॉल करना है, बताना है कि मोहन भाई, मोहन सर, मैंने आपका ये धूप वाला वीडियो देखा है, सब कुछ आप समझ लिए हो। आपको इस सेम चीज़ को अगर ऑर्डर करना है तो आप बता सकते हो कि आपने जो वीडियो में बताया है कि पचपन सौ, पाँच हज़ार रुपये का पैकेज है, पाँच सौ रुपये ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, और वही वाला अगर आप ऑर्डर करना चाहते हो तो आप सेम चीज़ बता सकते हो कि मुझे वही चीज़ ऑर्डर करना है। बाकी अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे अपने हिसाब से ये बीस ग्राम या पच्चीस ग्राम अलग साइज़ में ऑर्डर करना है तो आप उस हिसाब से आप देख लेना कि भाई किस साइज़ का रखेंगे तो एक केजी में कितना आएगा, कितना बॉक्स लगेगा, उस हिसाब से अपना एक ऑर्डर आप बना करके मुझे व्हाट्सएप पे भेज सकते हो कि सर इस साइज़ की मुझे इतनी बॉक्स की रिक्वायरमेंट है, इतनी ये धूप चाहिए। मिनिमम धूप 25 केजी आप हमारे यहाँ पे एक साइज़ और एक फ्लेवर में ऑर्डर कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो या जैसा भी लगा हो, आपके मन में कोई सलाह चल रहा हो, कोई सुझाव चल रहा हो तो कमेंट करके बताइए, क्योंकि आप लोग जो सलाह सुझाव देते हैं वो हमारे लिए महत्वपूर्ण होता है और आगे की आने वाले वीडियोज़ में इस बात का हम लोग ध्यान रखते हैं कि आपको वो असुविधा ना हो जो कि पिछले वीडियो में हुई हो। तो ज़रूर सलाह और सुझाव दीजिएगा और बताइएगा कि भारत के कौन से ज़िले से हमारा आप ये वीडियो देख रहे हैं। और आज के इस वीडियो के हमारे विजेता हैं अशोक रजक, गोड्डा झारखंड से। जी हाँ, अशोक रजक जी गोड्डा झारखंड से आप हमारे इस आज के विजेता हैं और आपको हमारे कंपनी की ओर से दिया जाता है पाँच के जी इस टाइप की धूप निःशुल्क। तो आप अपना धूप प्राप्त कर सकते हैं, हमसे कांटेक्ट करिए, हमारे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट करिए और आपको ये धूप भेज दिया जाएगा। अशोक रजक जी गोड्डा झारखंड से आप है आज के हमारे विजेता। तो भाई साहब आप लोग क्या देख रहे हैं, आप लोग भी कमेंट करके बताइए कि आप भारत के कौन से ज़िले से हमारा ये वीडियो देख रहे हैं। आप भी हो सकते हैं अगले विजेता, आपको भी मिल सकता है फ्री ऑफ कॉस्ट कोई भी उपहार हमारे यहाँ से। तो कमेंट करिए और बताइए कि भारत के कौन से जिला से हमारा ये वीडियो देख रहे हैं। बाकी आप अगरबत्ती बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि अगरबत्ती कैसे बनाया जाता है, तो ये वाला वीडियो देख रहे हैं ना, हाँ हाँ ये इस वीडियो पे आ जाइए, मैं सारी चीज़ें डिटेल में बता रहा हूँ कि कैसे आप अगरबत्ती बना सकते हो, कैसे बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो।